हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं एक लंबे इंतिजार के बाद मेरी लाइट सही ट्राक पे आई है आज से मेरी जिन्दगी की एक नई शुरुआत होगी दीपा दीपा कितना टाइम लगाओगी यार कब से नहारी हो तुम कम आओ हमना आज भी लेट हो जाएंगे बहार निकलो तुम तुम्हारी वज़े से न हम डेली लेट होते हैं अच्छा और तुम जो मुझसे पहले बात्रूम हाइजेक कर लेते हैं उसका क्या हाँ? कल से तो आई तेक बात तुससे पहले फिर देखते हैं कौन है लेट लटीफ? कल से तो मैं हुई नहीं, मोटी, भूल गई ना? आज शाम को ही मैं ऑफिसे घर वापस जा रही हूँ अर्य हाँ, मैं भूली गई कल से तेरी लाइफ का अल्टिमेट बैटल शुरू होने वाला है युद्धका, शंखनाद, कल तेरी सगाई से युद्धका, तो मैं भाइफ के चाहे, चाहेा, मैं नहीं खाँ, चाहेा वैसे हो, ते को रिखा कि कल तरी सगाई है काल तो पार्लर चले जाना अट-लीस, क्लीज, तू अपनी आड्वाइस ना पर पास ही रख, ऑके? रामानुच लाइक्स तुवे रहाई 16 जन्वरी 2012 की शाम मैं एक ऐसे सफर की शुरुआत करने वाली थी जिसमें बीतने वाला हर एक पल उन उमीदों से भरा हुआ था जो अम्मा ने मुझसे लगा रखे थे भीड और शोरगुल के बीच भी ये सफर मुझे अतीत की उन सारी यादों से जोड़ रहा था जिन से मेरा बचपन से एक नाता था लेकिन अब हर नाता 360 डिगरी का reverse turn लेने वाला था शादी के बाद तुम्हें जॉब छोड़ने पड़ेगी रामया लेकिन ये मेरा फर्स जॉब है इस रिली स्पेशल टूमी इसको कुट करना मेरे लिए इतना असान नहीं है रामनोज मतलब शादी के बाद तुम अना कलम में और मैं शौरनूर में अरे हस्बंड वाइव का 300 किलोमीटर दूर रहना मतलब 300 तरख के मिसर्निस्टेंग पैदा हो जाती है हाँ रामनोज पर मैं सब इतना कह रही हूँ कि शादी के बाद अपने कॉलीग्स को अपने फ्रेंड्स को दीपा को और अर्नाकलम शहर को बहुत मिस करोंगी राम्या तुम कुछ मिस नहीं करोगी बिलीव मी अल गिव यो हेवन रामनोज अम्मा का कॉल आ रहा है मैं उनको बता नहीं भूल गए कि मैं ट्रेंड में चड़ गई हूँ I'll call you back soon, okay? Okay, okay Haan, ma लेडी's compartment में ही बेटी है न, Ramya? Haan, ma लेडी's compartment में ही बेटी हूँ अब टेंशन मत लो अच्छा, ठीक है धान से आना और हाँ, सेंठील तुझे लेने स्टेशन आ जाएगा उसके साथ ही आना Okay, ma ये लो न, सेवया है जो, थैंक्स. अरे, लेलों नहीं थोड़ा? शर्मावमा, लेलों, लेलों. थैंक्यू. ओध थोड़ा, लेलों. वे रिए, थैंक्यू. भगवान से बस अब यही कामना है, कि मेरी खुश्यों को किसी की नजर ना लगे. और यह सफर आसानी से बीच है. शर्म, लेलों भाए, धरम साणीू. राम्य के ट्रेन आगे? ट्रेन तो आगही अम्मा लेकिन जची काई मिल ने रही. तु जरूर वहाँ पहुंचा ओगा. शर्शन तो पहले पहुच गयता अम्मा. फिर राम्या का है? उनिको तो डूंड रहे आमा अरे फोन करना फिर उसे, वह ही कही होगी फोन दीन डान रहा है आमा, चार्जिंग खतम हो गया होगा तू ध्यान से देख उसे वहां हाह सउंतील, राम्या का फोन नहीं लग रहा गर आ गई हो नहीं, रामानुज, उनकी ट्रेन आ गए लेकिन चेट्ची कई मिल नहीं रही क्या? पर उसकी ट्रेन तो साड़े क्यारों को पहुंच जाती है और अब एक बज़ रहे सर, मेरी सिस्टर रामया ने अरने कुलम से शोर्न वोला पैसेंचर ट्रेन पकड़ाता ट्रेन साड़े क्यारा बज़े स्टेशन पॉच गए थी, लेकिन चेट्ची वान नहीं पॉचिए साड़े का केस है अपने वारी पोर्ट किया? सर, पोलिस तो पलिस होता है ना, ठीक तो मेरी चेट्ची नहीं मिल रही सर, यह सर प्रोची जब हमें पता नहीं, प्लीस हेलप उस, क्या वो? सर, मेरी मंगेतर रामियाब अन्या कॉलम से शोर्न और की पैसेंचर ट्रेन से आ रही थी सर, ट्रेन साड़े क्या पहुच गए, पर वो पहुचे ही नहीं, वो यह अन्या कॉलम से ट्रेन में चड़ी थी? हाँ सर, और करीब साड़े नौबचे जब उसने मुरूर कारा क्रॉस किया था, तब मेरी उससे पोन पे बात भी थी लेकिन सर, चेची का फोन बंद आ रहा है, पता ने क्यू नहीं पोची, ठीक है, आम दो रेलवे पुलिस से गाडिनेट कर थे हलो, हलो, मैं कली दिन अगर पोली स्टेशन से पेसे नायर बोल रहा हूं, हमार यहां प एक लड़की की मिसिंग गंबलेंडाई, उसके घरवालन का कहना है कि वो लड़की शोदनूर रेलवे स्टेशन पे पोचने वाली था, पर वहां से उ घर तक पोची नहीं, क्या आप मैंने एक लड़की को लड़की को जम करते हूँ, देखा सब, हमें उनकी बातों से ऐसा लग रहा था, जैसे लड़की की बोड़की की को इनफोर्मिशन नहीं मिली है, लेकिन हमारी टीम रेलवे ट्रैक्स पे उसे सर्च करने की कुशिश कर रही है रामया, रामया कहा है? सेंतिल, रामया कहा है? रामानुज, रामया कहा है? तुम लग उदर जा, उदर देखो, हाँ सरी, यहाँ ध्यान से देखो, नहीं सरी, यहाँ पे तो कोई भी नहीं है, उदर उस तरफ देखते रहो, तुम, एक मिन, एक मिन, एक मिन, औरे, यह इदर आओ रामया अगर ट्रेन से कूदी थी, तो उसको ट्रैक के पास मिलना चाहिए था, लेकिन उदर ट्रैक से इतने दूर मिली, कैसे? हमें लगता है ट्रेन से कूदने के बाद रामया जैस्पोर्ट पे गिरी होगी, वहाँ से उसे ड्रैक करके दूसरी जगह पे ले जाया गया होगा रामया हमें जिस जगह पर मिली, उस वक्त उसके शरीर पर एक भी कपड़ा नहीं था, शायद उसके साथ रेप किया गया हो आपको कहने है रामया जब ट्रैन से गिर कर बुरी तरह जखमी हुई थी और जिंदगे और मौत के भी जूज रही थी, तब उसके साथ उस हालात में किसी ने रेप किया विगेस ये रेप नहीं गैंग रेप हो सकता है, हो सकता है एक से जादा लोग उसे ट्रैक से खींच कर ले गए हूँ और उसके साथ गैंग रेप किया हो क्या हुआ सर? कहा है मेरी रामया? क्या हुआ है उसे? यहां क्यों लिखिया है उसे? देखिए रामया ट्रेन से गिरने के बाद बुरी तरह जख्मी हुई और शख है कि शायद उसके साथ गैंग रेप हुआ है यह अप क्या कह रहे हैं सर्थ? पहले तो आप किरे थे कि स्विसाइड है और आप किरे कि रेप? देखिए हमें शक है कि शायद रामया ने सुसाइड अटिम किया है मैं ने, मेरी रामया कभी सुसाइड नहीं कर सकती वो कोई और लड़की होगी जिसे आप रामया समझ रहे हो देखिए हम खुद हैरान है कि कोई आदमी इतना वहशी कैसे हो सकता है कि जो लड़की जखमी है, जिन्दगी और मौत के बीच जूज रही है उसके साथ वो रेप करें 16 जनवरी 2012 की रात रम्या के लिए जितनी भायानक थी उतना ही देल दहलाने वाला उसके साथ अपराद गुआ था मामले की गंबीरता को देखते हुए ये केज रेलवे पुलिस से कालंदी नगर पुलिस टेशन को सौप दिया गया था अश्या पुलिस अश्या था शी इस वेरी क्रिटिकल सर अभी कुछ नहीं का जा सकता राम्या की फैमिली लगातर यही कहरे है कि राम्या सुसाइड नहीं कह सती और जो ग्यांगरे बात सामने आही है वो भी चौका देने वाली है एक काम करो, आर्पिफ की टीम गोरो स्पॉट पर चले जाना जिस भोगी से राम्या ट्राइवल कर रहे थी इस भोगी को दुबारा से चेक करो सर्थ पूरे कंपाटमेंट को अच्छे से चेक करो, जो भी एविडेंस लगता है गलेट करो से सर्थ सर्थ डोनों बटन सेम लग रहे हैं, हो सकते सेम शेट के हो ब्लेट स्टेंज संजीू फुरेंसी टीम को बलाओ परिस ब्लेट को राम्या के ब्लेट के साथ मैच करके देखने को बलाओ सर्थ अवे यहींपे उस लड़के किलाश मिलेएथी? यह ट्रेल है? अब लड़की उस तरफ गिरे थी अब लड़की उस तरफ गिरे थी और यहां से उसे वहां तरफ खीच के ले जाए गया और वहां ले जाके उसके साथ गैंग रेफ हुआ लेकि रात में अंदेरा होने की वज़ा से हमें पता नहीं चल पाया कि राम्या यहां पर गिरी होगी क्राइम सीन पर जो भी सबूत मिले उससे तो यही लगता है कि राम्या के साथ रेप तब हुआ था जब वो जखमी थी रेल्वे कंपाट्मेंट में स्ट्रगल के निशान मिले थी मतलब राम्या को ट्रेंज से beginner सFC अटेंजन नहीं बलकिumt ऑफ मर्डर था यह बटंस बटंस बटंसे राम्या के कपड़ों के नहीं लगते और हैर्कलिप ट्रीन से ट्रैवल कर रही और उसी compartment में हमें खून के निशान भी मिलें तो ऐशा भी हो सकता है कि किसी औरत ने रामय को लूटने की कोशिश की। उसी औरत में राम्या को लूटा और चलती ट्रेंज proteins दक्का दे दिया लेकिन सिरफिश अपर उन दो लोगों ने podeखना, कि उन्होंने राम्या को ट्रेंज से चलांग मारके देखा फिलाल राम्या तो statement देने के हालत में नहीं है लेकिन क्राइंग सिंसे जो भी इविडेंसेज मिले है उससे थेहरी तो यही बनती है यह रामय को चलती ट्रेंज से धक्का दिया उसे लूटा गया और जखमी हालत में उसके साथ ग्यांग रिप हुआ और इन वार्दातों को अंजाम देने वाले लोगों को हमें ठूणना है उस एरिया में जाके पूछताज करो जहां हमें जखमी हालत में रामय मिली थी एक आप उसी एरिया के उठाएगे रोगा हो सबता है और वो दो लड़के जिन्होंने रेलेव पुलीस मेर रामय के बार में कंप्लेन लिखवाई दिए उनसे को आखेम मिले सर्व कुस्कुजू सर्व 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 वीडियो वाले को इस केस के बार में पता चल गिया है कर दो कल 16 जनुरी की राद एरना कुलम शोर्णूर पैसेंजर से सफर कर रही एक लड़की के साथ कुछ ऐसा हुआ जिसे जानकर आप सब के रोंग्टे करे हो जाएंगे आखिर कौन होंगे वो दरिंदे युन्होंने एक ऐसी लड़की के साथ गैंग रेट किया जो लहू-लोहान हालत में जिंदगे और मौस से लड़ रही थी पहले जिसे रेलवे पुलीस सुसाइड का केस मान रही थी आवो केस गैंग रेट और अटेम्ट टू मडर का भी समझा जा रहा है अब आपके अकाउंट में ना मैंने पैसे ट्रांसफर कर दिया रेंट दे दिया अरे रेंड का पैसा तो सेंतिल ने अरेंज कर लिया था इस पैसे से हम तुमारी सगाई की शॉपिंग कर लेंगे अम्मा आप कॉफी पी रिया ना तुझे कैसा पता चला वार्ट आपकी कॉ शॉनूर से अर्णा को लम तकाती है बहुत निसकरते आपकी कॉफी को वर्ल्ड में आपके जैसी कॉफी ना कोई नहीं बना सकता हम अच्छा अब ज्यादा मसका मत लगा शॉनूर का बारी है अगले हपते तुमारी सगाई है और तुम अभी भी वही हो सगाई से पहले मैं सर्फ आपके साथ रहूंगे आपकी कॉफी और हम खुब बाते करेंगे अम्मा अब राद बर नहीं सोई घड़ जाकर थोड़ आरम कर लो मेरी राम्मय नहीं राद बर कुछ खाया है नहीं जय जाकर उसके लिए नासल लिया अम्मा चैच्ची को ग्लोकोस लगाए अब घड़ जाकर आरम कर लो तुझे बोलाता राम्मय को अरना कुलम जाकर लिया कैसा भाई है तो खुच जाकर लिया था तो आज राम्मया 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 तो दिन दो लोगों ने राम्मया के ट्रेन से किरने की कंप्लेंड लिखवाई थी उनका फोन ही नहीं बलकि घर भी बंद है सर वो दोनों सुबह से का है आस परस से भी उनके बारे में कुछ पता नहीं चल पाया है अगर इनका फोन और घर दोनों बंद है तो हो सकते कि राम्मया के साथ जो कुछ भी हुआ है इसमें ये दोनों इन दोनों का फोन सर्विलेंस पर डाल दो और ढून का निकाल ये दोनों है कहां जी सर रेलवे पोलिस को कंप्लेंट लिखवाने वाले रंजीत और स्वामी नाम के लड़कों का गायब होना उनकी भूमे का संदिक्द बना रहा था वहीं क्राइम सीम के आसपास के इलागों के जेब कत्रे चोर उचक्के और उठाई गिरों को भी राउंड अप किया जा रहा था और जल्द ही उन दोनों लड़कों में से एक रंजीत का फोन उन हुआ दर मैंने तो खुद रेल्वे पुलिस कंप्लेंड लिखा करके अपना फ़र्द निभाया था अब आप लोग मुझ पर ही शक कर रहे हैं तो उस पर शक इसलिए कर रहे हैं क्योंकि तू फोन बंद करके गायब हो गया था सर मैं BSA का स्टूरेंट हूँ एक्जाम देने किया हुए था और सर एक्जाम हॉल में फोन यूस करना अलाउड नहीं है इसलिए मैंने अपना फोन बंद कर रखा था तेरा वो दोस्त वो भी गायब है जिसके साथ मेलकर तू रेलवे पुलिस में कंप्लेंट लिखवाने गया था सर वो मेरा दोस्त नहीं है हम लोग बस साथ में उसी ट्रेंड में शोनूर जा रहे थे जिस ट्रेंड से उस लड़की ने चलांग लगाई थी तो तूने अपने डिबे से उस लड़की को लेडिस कंपाटमेंट से कूथते वे देखा था नहीं सर मैंने नहीं देखा था वो उसी दूसरे लड़के ने देखा था एसा तो नहीं विष्ण को ट्रेंड से उसलादगे ने धका देते वक्त तूने देखा था नई सर मैंने बोला ना हम सफ दूसरे उसे कमपार्टमेंट में थे सर मैंने तू लटकी को देखा तक नहीं था लेकिन हां, सर, लेडीज कंपार्टमेंट से किसी लड़की की चीह सुनाई दे रही थी हुमें बचाओ, बचाओ तरे को ओवाद ही गोई? हाँ, ओवाज आरही है लगता है, लेडीज कंपार्टमेंट से अवाज आरही है कुछ प्रोबलम है ओपे हाँ, मुझे भी लगता है, आवा जिदर ही से आ रही है क्या हुआ, अंगल लेडिस कंपार्टमेंट से अवाज आ रही है कुछ तो प्रॉब्लम है मैं काम करता हो, मैं चेन खिछता हूं इस्टाओ, वो लड़की कूद गए टेंज से क्या, मैंने भी देखा उसे सर, मैं तो खुद ट्रेंड की चेन खिछना चाता था और उस लड़की ने मुझे रोग दिया बोला की लड़की कूद गई है और हम शोर्नूर उतर करके रेलवे पुलिस को सब बता देंगे तुम लोगों ने लड़की की चीके सुनी थी, उसको ट्रेंड से कूद देखा था फिर शोर्नू स्टेशन पे रेलवे पुलिस को पूरी बात क्यों नहीं बताई थी सच सच बता दे, क्या कान किया था उन दोनों ने मिलकर उस लड़की के साथ सर, हमने कुछ नहीं किया है सर, सर हमें तो उस लड़की की परवा थी, तभी तो हमने रेलवे पुल उसको सब बता दिया था सर, ये कोई साजिश लगते, तभी तो इस रंजीत का जोड़ितार गायब रंजीता का है कि सवामी उसका दोस नहीं हो एक काम करो रंजीतार स्वामी इस केस में रामया का स्टेट्मेंट बहुत जलूरी है ah रामानुज, राम्या कैसी है? वो ठीक नहीं है अदीपा, काफी इंजरीस है, और बनुस के अब क्या होगा? तेंक दिल को है? जची, जची, क्या हुआ? क्यों नॉइस पोल्यूशन बढ़ा रहा है? तेंट नहीं मिल यह टीशेट अपने लिलाया तो तुम पहन के रखियो मुझे लगा तो मेरे लिए लेक्या है, यलो मेरा फेवरिट कलर है ना? तो कि हर यलो चीज आपके हो जाएगी क्या? अब मैंने पहन लिए ना? कल मैं थेड़ लिए, एक नया दूसरा टी-शेट लेके आऊंगी. प्रोमिस. नहीं, मुझे अब्भी चाहिए. जच ना. चोड़ना, यार. नो, अब्भी चाहिए. फाइन. येले तेरी टी-शेट मेरी ही गलती थी, कि मैंने तुछ से कुछ एक्सपेक्ट किया. अलो? सर. जी सर, मुझे पता है कि मैटर बहुत सिरियस है, और ट्राइंगो लेवल बेस सर. हो किसा? सर. सर. सर, मेरी फोरेंसीक टीम से बात हुई. ट्रेन के डिब्बे में जो खून के थब्बे मिले थे, वो रामय के खून के साथ मैच करते है. यह बात तो कंफर्म है, कि उस राद उस ट्रेन में रामय को किसीने मारने के खोशिश की. शायर लूट भी वही हुई है. सर, जहां रामय मिली थी, उस एर्या के सभी पॉकेट मार और हिस्टी शीटर्स को हमने राउंड अप किया. तेकिन कोई कुछ बोलने था. पर वहां रंजीत भी अपना पुराना रागला आप रहा है. रंजीत और स्वामी के कॉल रेकॉर्ड्स को हमने चेक किया. लेकिन कुछ मिला नहीं से. पता है क्यों मुझे ऐसा बार बार लग रहा है कि रंजीत और स्वामी एक दूसरी को पहले से जानते हैं. आप मेंनू, बोलो. सर, स्वामी के रिलेटिव से स्वामी के बारे में पता चला है. उठाकर रिलेकर हो इस स्वामी को. सर, गैंग्रेव की न्यूज सुनके मुझे लगा कि मैं भी पज जाओंगा. इसलिए डर के मारे बिल में चुप गया था. अब बिल से बाहर आया है, आप सच बोल दे. सर, मैंने उस लड़की के साथ कुछ नहीं किया जो आप ऐसे बोल रहे हो. सर, इसलिए कोई प्लिस को कंप्लेन नहीं करता है. क्योंकि आप लोग क्रिमिनल को पकड़ने के बजाए शरीफ लोगों को पर्षान करते हो. सर, वो लेडीज कमपार्टमेंट में थी? और उसी लेडीज कमपार्टमेंट में खून के धब्बे मी मिलें थी. तेरा दोस्ट बता रहा था कि वो लड़की खूब चिला रही थी? हाँ, सर, चिला तो रही थी. बचाओ! बचाओ! तेरे को आवाद है कोई? हाँ, आवाद आ रही है. सब मैं मानता हूँ तब मैंने चैन खीचने के लिए मना किया. लेकिन थोड़ी दिर बाद मैं वापस बाहर की तरफ गया तो मैंने तेखा. तो मैंने तेखा. हुआ! हुआ हुआ? आवा जो फीकलिटाना ए ए लेडियस कंपार्टमें में से कुद गया. एक आथ वाला आदमी? लेकिन ये एक हाथ वाले आदमी की बात, रंजीत ने आ हमें क्यों नहीं बताई? सर, मुझे नहीं पता सर, लेडी स कंपार्टमेंट से वो ेक थाथ वा अदमी पी कूदा था और सर, जिसने देखा था, उसने में मुझे कुछ नहीं बताया था हाँ, लेकिन सर, मैं वो एक हाथ वाले आदमी को अपने कंपार्टमेंट में देखा था तुम बोल रहे हैं वो एक हाथ वाला आद्मी तुम्हारे कंपार्टमेंट में था, लेकिन स्वामी बोल रहा है कि वो लेडीज कंपार्टमेंट से कुदा था ऐसा मैंने कब बोला सर, वो तो मुझे दूसरे आद्मी ने बोला था सब्सक्णार्ट एस ने उसकी होगा रामे के साथ जो कुछ सुछ भी हुआ वह आलामिर अ। स्टेशन के बीच हुआ मुझे लगता है कि एक हात वाले आदमी का सस्वेंस ये लोग खुद को बचाने के लिए कर रहे इन दोनों का डिये ने टेस्क कर वा मुझे तो लगता कि इस रेप में ये दोनों ही इन वर्ड और इन दोनों से उस आजमी का स्केज बनाओ और लेकिन अलग-अलग बिठा कर देखते हैं इनके दिमाग में जिस आदमी की तस्वीर है वो वाकई में है भी या नहीं और सुनों सेशन जाके पता करो कि उस दिन उस कंपार्टमेंट में इनके साब कौन-कौन ट्रैवल कर रहा था सर नोनों से लगबग एक जेसे हैं मतलि एक हात हात वाला आदमी वाकई में हैं सर शॉर्नूर रेल्वे स्टेशन की से सी टीवी पृटज मिल गई है इस केस में अब एक ऐसे शक्स का जिक्र हो रहा था जिसके होने ना होने को लेकर पुलिस को संदे है था और ये सवाल अभी कायम था कि रम्या के साथ ट्रेन में जो हुआ जो हुआ जो हुआ जो हुआ लेकिन उसका ग्यांग रेप वल्लामीर और शोनूर के बीच रेलवे ट्राक्स के पास जखमी हालत में किया गया लेकिन जो उस राज शोनूर स्टेशन पे उतरे थे उन लोगों को रम्या के ग्यांग रेप से जोड़ना असंभव को संभव मान ले दे जैसी अतिशोक्ती लेकिन स्वामी का बयान भी अतिशोक्ती से कमने ही था कि रम्या के ट्रेन से गिरने के बाद लेडीज कमपार्टमेंट से एक कटे हाथ वाला आदमी चलती ट्रेन से कूता था उसको कूतते हुए देखने वाले लिए पहचान की गई और उसको भी पोलिस्टेशन को लाया हाँ सर यही वो एक हात वाला बिकारी था जो दिन लेडीज कमपार्टमेंट में से कूझ इस था चब मैंने लड़की की चीक सुनी तो मैं धर वाजे पेगया चैठी के ड्रेन ले था हुए था खोश्ती ने टूतने ले उए यह एक हात वाला भीकारी खुझ चलते ट्रेन स और तुम कह रहे हैं और तुम कह रहे हैं और तुम कहरे हैं कि वो लेडिस कमबाटमेंट में था तो तुम यहां से उतरका रहे हैं और फिर खुच चलती तरण से कूद गया बाकी क्या हुआ में को नहीं मादूल सर बाकी बहुत कुछ हुआ है अरजुन जी ट्रेन से गिनने के बाद लड़की को चाडियों के बीच गसिट कर लेकर गए और उसके साथ गैंग रिप हुआ है जब न्यूज में है तो मैंने भी देखा था और बाद में में को रेलाइज एक हाथ कटा हूँ आदमी मुलूर प्रण स्टेशन से हमारे कमपाटमेंट में आखे बैठा था लेकिन सर ट्रेन से कुटते हुए मैंने ना उस आदमी को देखा था न उस लड़की को आपने उस लड़की की चीके सुनी थी हाँ सर जितने भी लोग कमपाटमेंट में थे सब लोगों ने सुनी थी जब लड़की के आवाज आई थी ना तब आदमी हमारे कमपाटमेंट में नहीं था आपको पता था कि आपके बाजू के कमपाटमेंट में लड़की मुसीबत में आपको एक बार भी नहीं लगा कि उस लड़की की मदद करनी चाहिए वो क्या है करना सर्व एक लड़का बोला कि वह लड़की चलती तरहन से कुड़ गए इस समझ में ने आ रहा सर कि वहां क्या हो रहा है कए अनुह को समझ में तु सब कुछ आ रहा था लेकिन बादकों के डर से बोल वे रहे हैं जो उन लड़कों ने बोलने को बलाने नहीं नहीं सरी चारों बोल रहे हैं कि उन्होंने उस तरह ट्रेन में इस एक हाथ वाले आदमी को देखा था और इंडा रेखली इशारा भी इसी की दरफ कर रहे हैं मुझे इन चारों की जूट बोलने की पॉसिबिलिटी नजर नहीं आ थी मैंने इनके रेकॉर्ड चेक के हैं इन दूसरे को नहीं जानते नायर रामय के सब ग्यांग रेफ हुआ है अम इन चारों पर ऐसे वरोसा नहीं कर सकते इनका भी डियने टेस्ट करो सर सर रामय के मेडिकल रिपोर्ट जेकर एक बात तो बिल्कुल साफ है कि उसका गैंग रेफ नहीं हुआ था बलकि एक ही आदमी का इंवाल्मेंट है उसके रेफ में लेकिन डॉक्टर साब रामय जिस कंडिशन में मिली थी और अभी जो उसकी हालत है उसे देख कर लगता नहीं कि ये एक ही आदमी का काम है सर रामय के बाड़ी से जो हमें डियने सेंपल मिला है वो सिर्फ एक ही आदमी का है जिसने उसका रेप किया था सर उसकी कंडिशन में कोई भी इंप्रूमेंट नहीं हो रहा है पर फिर भी हम पूरी कोशिश कर रहे हैं प्लीज दॉक्टर दू सम्धिक सिर्फ रामय ही हमें बता सकती है कि उसके साथ क्या हुआ था और किसने यह सब कुछ किया था वह दर्थ हो रहना रामय बोलना बिटा मैं आप प्लीज बाहर जाएए हमें कुछ टेस्ट करने हैं पूर्ण पर दूर्ण पर रामय के टेन से गिरने के बाद इसे भी टेन से कुटते हुए देखा गया और रामय के बॉड़ी पर भी एक ही अदमी का डीन सेंपल मिला है कि एक हाथ वाला अदमी एक घाया लड़की को ट्राक से करीब 200 मिटर दूर तक घसीट के ले जाना और वहां उसके साथ रेप करना सब्सक्राइड च पैसे हो सकता है लेकिन इस ने यह नहीं किया किसी दूसरे आदमी ने किया तो उस दूसरे आदमी का हमारे पास कोई कुई नहीं है नार कैसे भी करो पता करो यह आदमी है कौन उस रहत उस कंपार्टमेंट में जो कुछ भी हुआ था या तो राम्या बता सकती है या फिर यह आदमी सर्थ हुआ नार कमार में जोकुआ था मया। फोगार काथ लुद हुआ क्टेश कि लिएší रडरावन रडराय रडरावन रडरावन रहर स्बस्टावन रडरावन जया ट्रोampa मेरे बच्ची को अपनी दर्थ से मुक्ती तो उसे तब ही मिलेगी जब उसके कल्प्रिक को सजा होगी अला मेरे क्यों लाएगा यह नाटक बंग कर दिया एक लड़की के साथ ट्रेन में मार पिट की उसको चलती ट्रेन जे फेग दिया और उसके बाद उसका रेप भी किया मैं मेरे को देखो साप मैं ऐसी हलों को रेप कर सकता हूं साप मेरे को मालूम है आप लोग पुलिस वाले हैं आप लोग बड़े आदमियों को बचाने के लिए मुझ ऐसे गरीब आदमी को फासिप चड़ा देंगे लेकिन साप मैं अपने साथ ऐसा नहीं होने दूंगा वो ऐसे मुझ नहीं खोलेगा इसके अच्छे से खातिरदारी करो है साप क्या करो साप इसके मुताबिक उसकी मौत सर पे घहरी चोट लगने के वचे से हुई जब राम्या को असपटाल ले जाया गया था तो इसके ग्लासगो कॉमा से नहीं मतलब जी-सस चार थी एक मरंवए आफ्मी की G.C.S. 3 होती और एक जिंद आआत्मी की पंदरा explorability मतलब बॉजर्य को जब अस्पताल में ले जाया गया थू लेड़ी एक तरफ JWait को रेप काई करने के لिए कसर कहें नहीं छोड़ रही थे, वहीं दूसरी तरफ, अर्विंद को बचाने के लिए एक योजणा तयार की जा रही थी मैं जिस केस में भी हार डालता हूँ उसे जीत ही लेता हूँ लेकिन आपको मालूम है मेरी फीस कितनी है अफोर्ड कर लोगे मुझे ठीक है मैं पहले अर्विंद की बेल करवाता हूँ अगला प्रोसेस बाद में बता हूँ आप देख सकते हैं कि पुलिस अर्विंद को कोट में लेकर जा रही है आज रमया रेप केस की सुनवाई है और अर्विंद को फासी की सजा दिलाई जाने की मांग की जा रही है जेक के सबसे फेमस और क्रिमिनल लॉर बीपी कुकनर आर्विंद को डिफेंस कर रहे है उनका माना है कि आर्विंद इनुसेंट है मैं आर्विंद को देखने के बाद मुझे नहीं लगता कि आप या कोट में बठा कोई भी आदमी ये मानने को तयार होगा कि इस 40 किलो के आदमी ने एक 52 किलो की लड़की को असौल्ट किया मतलब पहले उसे ट्रेन से नीचे फेंगा फिर खुद नीचे कूदा और जख्मी हालात में उस लड़की को 200 मीटर ट्रेक से घसीट कर दूर ले गया और उसके साथ त्रेप किया वो भी एक हास से और जब रामया ट्रेन से कुदी अरविन भी कुदा इससे ये प्रूव होता है कि अरविन नहीं रामया को असौल्ट किया था क्योंकि उस वक्त ट्रेन के कंपार्टमेंट में रामया और अरविन के अलावा कोई नहीं था ये सब सर्कम्स्टेंशल एविदेंस हैं एक्टिली नोबडी सौन नस थी कुछ हुआ ही नहीं ना सौल्ट ना रेप बस सिर्फ चीकें सुनी मैडम ये लेडिस कंपार्टमेंट में मिले एविदेंस हैं इसमें उसी शट के बटन्स हैं जो लेडिस कंपार्टमेंट में मिले चार लोगों ने देखा था उस राद अर्विन को और अर्विन था या नहीं ये इसके डिन ने टेस्ट से क्लियर हो जाएगा मैडम हमारे पास एक और विटनेस है जिसने अर्विन को रामिया पर नज़र रखते हुए देखा था अभीदा जी प्लीज आईए साब हम देखे थे इस आदमी को हम अपनी पोती के लिए बिस्कुट लेने प्लेटफरम पर उत्रे थे और ये हवस बारी नज़रों से आमें घूर रा था फिर उसकी नज़र रामिया पर पड़ी वो उसे भी वैसे ही नजरों से देख रहा था हमने रामिया को बोला भी कि अगर अगले स्टेशन पर डिबा खाली हो जाए तो वो दूसरे डिबे में चली जाए लेकिन उसने कहा कि सीफ दो स्टेशन की तो बात है और हम अगले चानने की ताकत हर लड़की में आ जाए तो इस दुनिया में रेप हो ही ना क्यों यह अर्विंद का कैरेक्टर असासिनेशन है और कुछ भी नहीं मैडम हमारे पास एक और विटनेस है आईए ब्लीज जिस रात राम्या का रेप हुआ था उस रात हमने इसको वहाँ देखा इस केस में अर्विंद का दूशी होना नहोना उसकी डिने रिपोर्ट पर निर्भर समझा जा रहा था और जल्द ही डिने रिपोर्ट सामने आई मैडम मैडम इसके क्राइम से खतने होते हैं Arvind repeated offender है, train thefts, robbery, molestation और indecent behavior जैसे कई incident science के खिलाव And he has no guilt Arvind एक hopeless example है humanity के लिए And prosecution request कि इसे rarest of rare case मानते हुए capital punishment दी जाए Capital punishment? Rape के लिए? Rape and murder मगर murder तो कई प्रूव भी नहीं हुआ कोई भी evidence ये state करता ही नहीं है Of course करता है Post-matem report के हिसाब से Ramya IR की मौत सर पर गहरी छोट लगने की बज़े से हुई और doctors की report के according Ramya को जब hospital लाया गया तो उसका Glasgow coma scale यानि कि GCS सिर्फ 4 था एक मरे हुए इंसान के GCS 3 होता है और जिन्दा इंसान का 15 Ramya IR train से गिरते ही vegetative state में चली गई थी और neurological examination और evaluation को देखा जाए तो Ramya IR was almost a dead body जब उसे hospital लाया गया और उसकी उस हालत का कारण ट्रेन से उस पत्थर पर गिरना था Ma'am, court is a place of reason Ramya की मौत पत्थर पर गिरने से हुई है पर वो गिरी कैसे? किसी ने उसे धक्का दिया, वो खुद गिरी ये तो कोई नहीं जानता ये देखिए Prime witness number 1 को लगता है कि वो खुद कुदी थी witness number 2 को लगता है कि वो गिर गई थी जबकि witness number 3 को लगता है कि उसे धक्का दिया गया था तो मैडम, इसमें अर्विंद ने मर्डर किया ये कहां प्रूव होता है मैडम, डिपेंस के इस सवाल का जवाब ढूनने के लिए और तब तक अर्विंद को पुलिस रिमान में भेजने की इजाज़त दी जाए आई अब्जेक्टो रहनो, पुलिस रिमान में इस बचारे गरीब की जान चली जाएगी कुकनूर साहब आपको एफोड करने वाला कोई इंसान गरीब कैसे हो सकता है रिमाद ग्रांटेड, कोट विल मीट इन 15 देज थैंक यू मैडम नायर, इस अर्विं की ठुकाई करके फाइदा नही है इसका मूँ खोलने के लिए पिछ और करना होगा हुआ हुआ है साब, बाद, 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 प्रभान करते हैं वाव बाण निखो अबिया चान. अबिया बाहर निखो. मेरी physical confirmed एजा. मैं ठंदू. इजिंगाल चुरणा. खाल, बाचाओ! बचाओ! बीजो जोसे जोर देजिजे! आजह जोर दूँ है? बचाओ! बचाओ! बचाओ, और आए! नहीं! बाफ कोँए, DJ. प्लीज जा देजिजे! नहीं, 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 नहीं! खुडूु! खुडू! अयो, घूगर, अयो, चण्दिंखे लिए, जोलुदे रिल, जो तुल! कर दो कर दो कर दो एविदेंस और विक्टम के कन्फेशन स्टेटमेंट के अनुसार अर्विन करूप ने ही अरामिया आयर को ट्रेन से फिखा जिसकी वज़े से उसकी मौत हुई मैम, कन्फेशन वास फोस्ट पुलिस रिमार्ण में क्या गया होता है, सब जानते मैडम, मेरे को इतना हमारा कि मुझे साहीं करना पड़ा मैं तो लॉकप में दम तोड़ देता फिर ट्रीटमेंट करवाया, ताकि किसी को पता ना चले मैडम, पुलिस का सड़ी में से हाथ तक नहीं लगया गया मैं सफ आपके दियोए डॉक्यूमेंट्स रीड कर रही थी बड़ ये एक्स्टा जूडिशल स्टेटमेंट्स है और ये स्टेटमेंट किसी मेजिस्टेट के सामने लिए नहीं गया है, है ना? जी मैं तो प्रोसिकुशन को पता होना चाहिए ये एक्स्टा जूडिशल स्टेटमेंट कोर्ट में एक्सेट नहीं होते अर्विन कुमार अवोर्डे कैप्टेल पणिश्मेंट्स चे चे जल्दी कैमरे लगा पुलिस और प्रोसिकुशन को दिया गया एक्स्टा जूडिशल कस्टेडी कंपिशन वैसे तो कोर्ट में माइने नहीं रखता पर रमया आयर के के केस को रेरेस्ट आफ रेर केस बताते हुए जज ने ये कंपिशन एक्सेट कर लिया है रमया रेप केस के प्राइम अक्यूज अरविंद के डिफेंस लॉयर बीपी कोकुनूर को किस ने और किस मकसद से एक केस लड़ने के लिए फंड किया था ये राज आज भी बरकरार है और बीपी कोकुनूर ने कभी इसका खुलासा नहीं किया लेकिन जूट की वकालत चाहे जितने भी प्रभावी ढंस की जाए जीत हमेशा सच की होती है पर इस सच को स्विकार करना हमेशा दुखद होगा की रम्मय आयर अब अपने परिवार के साथ नहीं है साल दर साल सिर्फ विक्टम के नाम बदल जाते हैं लेकिन ऐसे गंभीर मामलों की रोक्थाम के उपचार निरर्थक साबित हो रहे हैं जिस पर हम सब को गौर करने की जरूरत है